और इसलिए आज यहाँ शिविर संपन्न होगा, जिसके कारण किसान मोर्चे के प्रदेश के पदाधिकारी से लेके सब प्रमुख लोग यहाँ से एक संदेश लेके जाएंगे, एक ऊर्जा के साथ में भी अपने अपने प्रदेशों में मजबूती से काम करेंगे। राजस्थान को आतिथ्य का सौभाग्य मिला। अभी पिछले दिनों ओबीसी मोर्चा की राष्ट्रीय कार्य समिति यहाँ संपन्न हुई और पूरे ओबीसी समुदाय में अमित शाह जी की उपस्थिति में एक नई ऊर्जा का संचार हुआ है। यहाँ भी हमें आतिथ्य का सौभाग्य मिला है। पार्टी के किसान मोर्चे ने हरिराम जी के नेतृत्व में अच्छी व्यवस्था और तैयारी की। हमारे किसान मोर्चा के राष्ट्रीय महामंत्री शंभू जी लगातार इस व्यवस्थाओं की देखरेख कर रहे थे, तो सभी लोगों ने यथायोग्य यहाँ परिश्रम करके इसको यशस्वी बनाया है। हमारा किसान मोर्चा, क्योंकि पार्टी में पहले मोर्चे एक उपस्थिति के तौर पर प्रदेशों तक सीमित होते थे, लेकिन अब मोर्चों का संगठन धरातल तक, मंडल तक गया है। मोर्चे अब पार्टी की मुखर ताकत बने हैं और इसलिए राजस्थान में भी किसान मोर्चा और पार्टी के सभी सातों मोर्चे 2023 में, 2024 में पूरी ताकत और तैयारी के साथ पार्टी के मिशन को पूरा करने में लगेंगे, ऐसी मैं अपेक्षा करता हूँ। ये सबके संज्ञान में है कि देश में पहली बार किसानों के बारे में जो ऐतिहासिक फैसला हुआ था वो अटल बिहारी वाजपेयी जी ने किसान क्रेडिट कार्ड के रूप में किया था। आज भारत का किसान अपनी छोटी ज़रूरतों को उस केसीसी से पूरा करता है। दूसरा पक्ष है कि यहाँ पर हर चीज़ का बीमा होता था, बकरी का बीमा, मोटर का बीमा, मकान का बीमा, दुकान का बीमा, वाहन का बीमा, लेकिन किसान की जीती जागती फसल का बीमा नहीं होता था। आज वाजपेयी जी की शुरू शुरू की गई उस योजना को प्रधानमंत्री मोदी जी ने आगे बढ़ाया और करोड़ों किसान प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का लाभ लेते हैं। दुनिया की जो सबसे बड़ी डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र स्कीम है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि, छः हज़ार रुपये सालाना, जो किसी छोटे किसान को, मझोले किसान को साहूकार के कर्जे से मुक्ति दिलाते हैं, जिसमें लगभग 12 करोड़ किसानों के खाते में 2 लाख करोड़ से भी ज़्यादा का ट्रांसफ़र हुआ है। ऐसी तमाम नीतियां और योजनाएं थी, सॉइल हेल्थ कार्ड से लेकर तमाम योजनाएं थी। राजस्थान के किसानों के साथ कांग्रेस पार्टी ने 2018 में वादा खिलाफी की। जन घोषणा पत्र में कहा कि हम आएंगे तो कर्जा माफ़ करेंगे। श्रीमान राहुल गांधी जी ने अवतार लेते हुए कहा कि 10 दिन में कर्जा माफ़ कर दूंगा। जैसे तेजाब फिल्म में माधुरी दीक्षित ने वन टू थ्री फोर गाना गाया, वैसे राहुल गांधी ने 10 तक गिनती गिनाई, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस गिनूंगा और गिनती करूंगा और कर्जा माफ़ हो जाएगा। आज 1500 से भी ज़्यादा दिन हो गए, राजस्थान के किसान अवसाद में हैं, आत्महत्याएं करी हैं, ज़मीनें नीलाम हो गई हैं और इसलिए राजस्थान की हुकूमत ने, कांग्रेस पार्टी ने, राहुल गांधी ने, अशोक गहलोत ने जो वादा खिलाफी की वो राजस्थान के किसानों के साथ की है। किसान कदाचित ये भ्रम में आया होगा 2008 में कि यदि कांग्रेस आएगी तो हमारा कर्जा माफ़ हो जाएगा, तो किसान बुलावे में आया और उसने हो सकता है कांग्रेस को वो दौरे पर, मुझे लगता है उनको दौरे पड़ने वाले।